हम लोग कमिश्ट्री यानि रसाइन विज्ञान के दूसरे नमबर चेप्टर को पढ़ रहे थे जिसका नाम है अमल छारक एवं लवन और इस चेप्टर से समंधित पीछले विडियो में हम आपको बहुत सारे ऐसे प्रस्ण बताये थे जो कि सीधे सीधे आपके परिच्छा म में complete करा दिये थे तो यदि आप लोग को basic अच्छे तरीके से समझना है तो इसके लिए आप लोग first part का विडियो जरूर देखिएगा प्लेइलिस्ट में आपको बिडियो मिल जाएगा आप लोग पूरा विडियो को ध्यान से concentrate होकर के एक बार देख लिजेगा तभी आप का यह जो कलास है वह इस चेप्टर का second part है लेकिन first part में हम आपको क्या क्या बताये थे इसके बारे में थोड़ा सा हम आपको जनकारी दे देते हैं कि first part में हम आपको aml और भस्म के बारे में बताये थे कि aml क्या होता है? अमल का परिभासा गुन के अधार पर क्या होता है और अरहेनियस के अनुसार क्या होता है क्योंकि दोनों परिभासा आपके लिए काफी जादा मतपूर्ण है उसी परकार से भस्म का परिभासा भी हम आपको बताये थे कि गुन के अधार पर भस्म का परिभासा क्या होता है और अरहिनियस के नुसार भस्म का परिभासा क्या होता है और उसके अलावा अमल के परकार और भस्म के परकार के बारे में भी हम आपको बताये थे कि अमल के भी दो परकार होते हैं और भस्म के भी दो परकार होते हैं जिससे हम लोग परबल अमल और दुरबल अमल कहते हैं और भस्म के जो दो परकार होते हैं उसे प्रबल भस्म और दुर्बल भस्म कहते हैं और उसके बाद हम आपको रंजक और सूचक के बारे में भी बताये थे कि रंजक क्या होता है और सूचक क्या होता है सूचक आपके लिए जानना काफी ज़्यादा जरूरी है इसके लिए आ कि आपको सूचक अच्छे तरीके से समझ में आ जाए इसके बाद हम आपको लिटमस पत्र के बारे में भी बताये थे और हम आपको बताये थे कि जो अमल होता है वह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है ध्यान रखिएगा आप लो और जो च्छार होता है वह लाल लिटमस को निला कर देता है यानि कि जो अमल है वह निला से लाल करेगा लेकिन जो च्छार है वह लाल से निला करता है तो यहां तक तो हम पिछले वीडियो में आपको complete करा दिये थे और आज के इस वीडियो में हम आपको यहां से बताएंगे कि अमल और च्छारक में क्या अंतर होता है जो कि यह काफी महतपूर्ण प्रस्ण है क्योंकि प्रतेक वर्स आपके परिच्छा में यह पांच नंबर का पूछा ही जाता है इसलिए आपके लिए यह वाला प्रस्ण काफी जादा महतपूर्ण है और अच्छे तरीके से आपको इस पूरे प्रस्ण को समझना चाहिए क्योंकि अगर आप लोग इस प्रस्ण को बना देंगे तो फिस समझे कि 5 नंबर आपका complete हो जाएगा तो चलिए सबसे पहला प्रस्ण हम आपको यहीं बताएंगे कि अमल और छारक में क्या अंतर होता है लेकिन उसके पहले यदि आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि आगे कि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो हम लोग अंतर कैसे लिखते हैं आपको पता होगा एक तरफ हम लोग अमल लिख देंगे और दूसरे तरफ हम लोग छारक लिखतेंगे चारक को भस्म भी बोलते हैं हम पिछले वीडियो में ही आपको बता चुके हैं तो यदि हम चारक के जगा पर भस्म भी बोलेंगे तो आपको कनफ्यूज नहीं करना है आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि सेर यहां पर चारक का अंतर बता रहे हैं और बार-बार भस्म बोल रहे हैं आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि भस्म और चार या फिर चारक एक ही चीज़ होता है चलिए तो सबसे पहला अंतर हम लोग लिखेंगे कि यह स्वाद में खटा होता है लेकिन जो चारक होता है वह स्वाद में कड़वा होता है अमल और छारक के स्वाद के बारे में हम आपको बताये थे कि अमल का जो स्वाद होता है वह खटा होता है लेकिन जो छारक का स्वाद होता है वह कड़वा होता है उसके बाद दूसरा नमबर अंतर हो जाएगा यह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है अमल के बारे में हम आपको बताये थे कि जो अमल होता है वह नीले लिटमस पत्र को लाल कर देता है लेकिन जो चार यानि कि जो भस्म होता है वह लाल लिटमस पत्र को नीला करता है इसके बारे में अक्सर स्टुडेंट कन्फ्यूज कर जाते हैं, नीले के जगा लाल और लाल के जगा नीले कर देते हैं, तो आप लोग को इसमें कन्फ्यूज नहीं होना है, अमल के तरफ आप लोग ध्यान रखेंगे कि यह नीला से लाल करता है, लेकिन जो भस्म होता है, ज लेकिन जो चारक होता है, जो भस्म होता है, वह मेथिल औरेंज को पीला कर देता है, तो तीन अंतर तो आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए, उसके बाद चौथा अंतर हम लोग लिखेंगे कि यह जल में घुल कर H पलस आइन देता है, यानि कि जो अमल होता है वह जल में hydrogen iron परदान करता है लेकिन छारक यानि भस्म के बारे में हम आपको बताये थे कि जब हम लोग छारक को जल में घोलेंगे तो यह hydro oxide iron देगा यानि कि OH- iron देता है तो यह जो चौथा नंबर point से इसको आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा कापी महतपुन point है कि यह जल में घुल कर H- iron देता है यानि कि जो अमल होता है वह H- iron परदान करता है लेकिन जो चारक होता है वह OH- iron परदान करता है अब इसके बाद पाच्मा नंबर अंतर लिखेंगे कि यह चारक को उदाशीन कर देता है लेकिन जो भस्म होता है यह अमल को उदाशीन कर देता है आप लोग को यह वला लाइन अच्छे तरीके से समझ में नहीं आया होगा इसको आप लोग समझे इस परकार से आपको इतना तो पता होगा कि जब अमल और भस्म दोनों एक साथ मिलता है तो उदासीन कर देता है यानि मान लिया जाए कि कोई अमलिये बिलियन है और यदि हमको उसको उदासीन करना है तो उसमें हम लोग छारिये बिलियन मिलाएंगे लेकिन अगर कोई छारिये बिलियन है तो उसमें हमको अमल मिलाना पड़ेगा तभी अबह उदासीन होगा तो इसी बात को यहाँ पर लिखा गया है कि जो अमल होता है वह चारक को उदाशीन कर देता है लेकिन जो चारक होता है वह अमल को उदाशीन कर देता है सिधे उल्टा हो जाएगा आप लोग ध्यान रखिएगा अब उसके बाद आप लोग जानते होंगे कि अमल का पीच मान साथ से कम होता है पी एच मान के बारे में अभी हम आपको आगे बिस्तार रूप से बताएंगे तो आपको यह नहीं सोचना है कि पी एच मान क्या होता है पी एच मान के बारे में अभी हम आपको पूरे बिस्तार से बताएंगे तो पियेच मान के बारे में इतना तो आपको अभी पता ही होगा कि अमल का पियेच मान साथ से कम होता है लेकिन छार का पियेच मान साथ से अधिक होता है लेकिन अगर हम लोग उदाशीन के बारे में बात करें तो उदाशीन का पियेच मान साथ ही होता है आप लोग ध्यान र लेकिन जो छारक होता है वह हल्दी के पीले रंग को लाल भूरे रंग में बदल देता है इसके बारे में पिछले कलास में भी एक उधारन के माध्यम से हम आपको समझाये थे कि मान लिया जाए आप लोग सब्जी खा रहे हैं और सब्जी अगर आपके कपड़े पर गिर पीला क्यों होता है क्योंकि सब्जी में हल्दी डाला जाता है और हल्दी का रंग पीला होता है जिस वज़ा से जहां पर भी सब्जी गिरता है वहां पर कपड़े का रंग पीला हो जाता है और जब आप लोग सर्फ या फिर सामुन से उस कपड़े को साफ करेंगे तो आप हल्दी के पीले रंग को लाल भूरे रंग में बदल देता है क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि साबुन जो होता है वह चारक होता है ठीक है तो इसे यह असपस्ट हो गया कि जो हल्दी का पीला रंग होता है जैसे ही ओब च्छार के संपर्क में जाता है तो उसका पीला रंग लाल भूरे रंग में बदल जाता है तो कूल मिला करके यहीं 7 अंतर है जो की अमल और भस्मे में है यानि की अमल और च्छारक में है तो यदि आपसे परिच्छा में अमल और छारक के बारे में अंतर पूछा जाएगा तो हम हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग बड़े आराम से 5-7 अंतर तो जरूर लिख देंगे कम से कम अधी आप लोग 5 अंतर भी लिख देते हैं तो आपको 5 नंबर पूरा मिल जाएगा लेकिन 5 से कम आपको नहीं लिखना है नहीं तो फिर 5 से कम लिखेंगे तो आपका नंबर हो सकता है काट लिया जाएगा तो बहुत ही जादा आसान है आप लोग जरूर कर लेंगे चलिए अब इसके बाद अगला नंबर प्रस्ण हम लोग देखेंगे चारक और चार में क्या अंतर होता है तो चलिए ठीक उसी तरह से हम लोग एक तरफ चारक लिख देंगे और दूसरी तरफ चार लिख देंगे सिर्फ इसका दो ही अंतर है हम आपको सिंपल से लेंग्वेज में बताते हैं क्योंकि इसे ज़्यादा अंतर आपको कहीं पर भी देखने के लिए नहीं मिलेगा तो चलिए, पहला अंतर हो जाएगा कि सभी छारक जल में बिले नहीं होते है बिले कहने का मतलब होता है कि जल में घुलना, ठीक है तो जो सभी छारक होता है वह जल में बिले नहीं होता है यानि ऐसा नहीं है कि छारक जल में नहीं घुलता है कुछ-कुछ छारक ऐसा होता है जो जल में घुल जाता है लेकिन कुछ छारक ऐसा भी होता है जो जल में बिले नहीं होता है लेकिन अगर चार के बारे में हम लोग बात करें तो सभी चार जल में बिले होता है सीधे आपको इसका उल्टा कर देना है और उसी परकार से दूसरा अंतर लिख देंगे कि सभी चारक चार नहीं होते हैं लेकिन सभी चार चारक होते हैं तो इससे तो यह असपस्ट हो गया कि छार को ही छारक बोला जाता है तो यदि हम लोग छार को छारक बोलते हैं तो इसमें आपको यह नहीं सोचना चाहिए कि छार अलग चीज हो गया और छारक दुसरा कुछ हो जाता है और भस्म कुछ और होता है तीनों एक ही होता है बस थो और चार में अंतर या दोनों अंतर आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे अब इसके बाद आगे हम लोग देखेंगे कि कौन से पदार्थ में या फिर कौन से फल में कौन सा अमल पाया जाता है क्योंकि बार बार अब्जेक्टिब कोश्चन में आप से पूछा संत्रे में कौन सा अमल पाया जाता है बिच्छू के डंक में कौन सा अमल पाया जाता है तो यह सभी बात जानना आपके लिए काफी ज़्यादा जरूरी है तो चलिए अगला नंबर प्रस्ट में हम लोग यहीं देखेंगे कह रहा है कि कुछ प्राकिरतिक स्रोत जिनमें उ पर्टरिक अमल पाया जाता है टमाटर या अमरुद में औक जेलिक अमल पाया जाता है खटा दूद या फिर दही में लैक्टिक अमल पाया जाता है अगर हम लोग बात करें चीटी के डंक या फिर नेटल का पौधा या फिर मदमक्की के डंक में तो फॉर्मिक अमल पाया जा लेकिन इसमें formic aaml तो है ही नहीं, इसमें तो mythanoic aaml है तो आप लोग ध्यान रखेंगे formic aaml को ही ty noic aaml बोला जाता है और यह किसमें पाया जाता है तो चीटी के डंक में, madhumakki के डंक में और नेटल के पौधा में चलिए उसके बाद आप लोग ध्यान रखेंगे कि सेवे में मौलिक अमल पाया जाता है मक्खन में ब्यूटरिक अमल पाया जाता है और यदि हम लोग उल्टी की बात करें आप लोग दी मतलब आप लोग समझते होंगे जो बोमेंटिंग करना होता ह यानि कि कभी कभी आप लोग देखते होंगे कि खाना नहीं पचता है तो उल्टी हो जाता है तो जो उल्टी होता है उसमें भी ब्यूटरिक अमल पाया जाता है उसके बाद दसमा नमर है बसा बसा में अस्टेरिक अमल पाया जाता है उसके बाद आप लोग ध्यान कि इसका नाम HCA ले और अंदर जटर्र होता है उसके बाद बिच्चू के डंक में फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है तो यहाँ पर 15 हम आपको बताये हैं यदि आपसे परिच्छा में पूछा जाएगा तो यहीं 15 में से कोई पूछा जाएगा क्योंकि जितना भी महत्वपून था उतना हम आपको बता दियें ऐसे तो बहुत सारे ऐसे पतार्थ हैं जिसमें कोई पीएच स्केल क्या होता है और पीएच मान हम लोग कैसे निकालते हैं क्योंकि अभी हम आपको बता रहे थे कि अमल का पीएच मान साथ से कम होता है लेकिन भस्म का पीएच मान साथ से अधिक होता है तो हम लोग पीएच मान कैसे निकालते हैं इसके बारे में अब आप लोग ध्यान से समझेगा लेकिन सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि pH मान किसको कहते हैं तो देखिए किसी भी billion में उपस्तित hydrogen iron की सांदरता को उस billion का pH मान कहते हैं कहने का मतलब हुआ कि hydrogen iron की मात्रा billion में कितना है जो सांदरता हम यहाँ पर लिखे हैं कि hydrogen iron की सांदरता को तो सांदरता कहने का मतलब होता है कि इस billion में hydrogen iron की मात्रा कितना है कितना परतिसद hydrogen है और जितना जादा hydrogen होगा pH मान उतना ही जादा अधीक होगा इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा तो pH मान यदि आपसे कोई पूछ देता है कि pH मान किसको बोलते हैं तो बस आप लोग एक लाइन में यहीं बताईए कि कोई billion में hydrogen ion की मात्रा कितना प्रतिसत है या फिर कितना है उसी को हम लोग pH मान बोलते हैं और आप लोग ध्यान रखिएगा pH का मतलब होता है potence of hydrogen या फिर power of hydrogen देखिए pH तो P से होता है potence जिसका मतलब power होता है और H से होता है hydrogen और यदि हम लोग दोनों को मिलाएंगे तो potence of hydrogen या फिर power of hydrogen बोलेंगे और power of hydrogen है इसलिए हम लोग यहाँ पर definition लिख दिये कि hydrogen ion की सांदरता को ही billion का pH मान कहते हैं कि hydrogen का power कितना है अगर कोई billion है मान लिया जाए कि यहाँ पर हम लोग कोई billion ले लेते हैं ठीक है यहाँ पर hydrogen ion कितना है इस billion में और जितना hydrogen ion इसमें रहेगा इस billion का pH मान उतना ही ज्यादा अधिक रहेगा तो अब आप लोग pH मान के बारे में अच्छे तरीके से समझ गए होंगे सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि किसी भी billion में उपस्थित hydrogen ion की मात्रा को ही या फिर hydrogen ion की सांदरता क ही उस billion का pH मान कहते हैं लेकिन pH मान निकालने के लिए हम लोग pH a scale का उपयोग करते हैं जैसे मान लिया जाए कि कोई हम लोग billion ले लिये और हमको पता नहीं है कि यह अमलिये है कि छारिये है उसको हमको पता करना है तो इसके लिए हम लोग pH a scale का उपयोग करते हैं फिर आप खटा लगेगा तो बोल देंगे अमल है लेकिन यदि कड़वा लगेगा तो बोल देंगे कि यह चार है लेकिन हम आपको बता दें कि सारे अमल को चक करके बताना काफी जादा मुस्किल है लेकिन हम आपको बता दें कि सारे अमल को चकना बहुत ही जादा मुस्किल है क्योंकि जो परवल अमल होता है जो a strong acid होता है उसको हम लोग नहीं चक सकते हैं क्योंकि हम आपको पिछले क्लास में बताये थे कि कुछ अमल ऐसे भी होते हैं जिसका एक बुंद भी अगर हमारे सरीर के उपर गिर जाता है तो वहाँ पर के पूरे मांस्पेसी को जला देगा यहां तक के शरीर पर भी पढ़ जाता है तो आग कित्रह वहाँ का पूरा शरीर जला देता है इतना अधिक सकती साली होता है तो हम लोग उसको जीव पर ले करके कैसे चक सकते हैं तो उसी के जाच के लिए यहां पर pH a scale बनाया और यह जो pH a scale बनाया यह 1909 इसवी में ही बन गया था और इसे बनाने वाला का नाम था सोरेंसन आप लोग ध्यान रखियेगा यानि pH a scale का खोज किस ने किया तो सोरेंसन ने किया 1909 इसवी में आप लोग ध्यान रखियेगा इस वात को कभी कभी पूछ दिया जाता है कि pH a scale का खोज कौन किया था तो इसका जवाब होगा सोरेंस लेकिन अब हम लोग जानेंगे कि pH अस्केल होता क्या है तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि वह अस्केल जिसकी सहायता से किसी बिलियन का pH मान ग्यात किया जाता है उसे pH अस्केल कहते हैं या फिर आप लोग इस परकार से भी बोल सकते हैं कि वैसा अस्केल जिसकी सहायता से क किसी billion का अमलियता या छारियता की जाच की जाए उसे भी हम लोग pH scale बोलते हैं क्योंकि जब हम लोग pH मान निकाल रहे हैं तो इससे तो यहाँ असपस्ट हो जाएगा कि billion अमलिये है या फिर छारिये लेकिन यदि आपसे परिच्छा में पूछा जाता है तो वहाँ पर अमलि definition लिखेंगे तो फिर ज्यादा सटिक रहेगा और आपका number भी नहीं कटेगा योब असकेल जिसकी सहायता से किसी billion का pH मान ग्यात किया जाता है उसे pH scale कहते हैं और pH scale हमें यह पताता है कि कोई billion कितना अमलिये है या फिर कितना छारिये है कहने का मतलब यह तो पता लग जाए कितना strong है और कितना big है इसके बारे में भी हमको pH scale के माध्यम से पता चल जाता है चलिए कैसे पता चलता है pH scale के माध्यम से इसके बारे में भी हम आपको बता देते हैं तो देखिए इसको बोलते है pH scale का परास तो यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे कि pH scale का परास क्या होता है तो आप लोग ध्यान रखेंगे, यह एक ऐसा प्रास होता है, जिसमें pH मान के अधार पर इसे तीन भागों में माटा गया है, देखिए, यहाँ पर हम pH अस्केल का एक चित्र बनाए हैं, ग्राफ बनाए हैं, जिसके माध्यम से आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा, जैसे आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, एक से लेकर करके 14 तक pH अस्केल में अंकित होता है, जिसमें हम आपको साथ रहेगा तो उदाशीन होगा, साथ से यदि कम रहेगा तो उदाशीन होगा, लेकिन साथ से यदि अधिक रहेगा तो उदाशीन होगा, और जैसे जैसे दूर जाएगा, जैसे देख लीजे, यहाँ पर साथ है, ठीक है, तो यहाँ पर तो उदाशीन है, जैसे जैसे य यह इधर जाएगा वह ऐसे वह ऐसे इसकी प्रवलता बढ़ते चला जाएगा और जैसे जैसे वह बाएं तरफ जाएगा उसकी प्रवलता अमलियता की और जादा बढ़ते चला जाएगा तो यदि अगर कहीं पर भी पिएच असकेल एक बता रहा है तो समझे कि वह प्रवल अ पश्षार है कि कोई उदास्थीन-billion है, तो कैसे हम लोग पता करेंगे, तो इसके लिये एक pH Paper होता है, जिसका रंग white होता है, आप दीयान रखियेगा. pH Paper, जिसका रंग कैसा होता है? उडियान होता है. तो हम लोग क्या करेंगे? कि इस फेपर को इस बिलियन में ले जा करके डाल देंगे ठीक है इस pH पेपर को यहां से ले जा करके हम लोग इस बिलियन में क्या करेंगे डाल देंगे और इस बिलियन में डालने के बाद हम लोग मिलाएंगे कि इस पेपर का रंग कैसा हो गया यद इस सफेद का सफेद ही रह गया तो हम लोग कैसे करेंगे आप लोग ध्यान से देखिएगा जैसे जो यह pH scale आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं यह रंगीन होता है जिस परकार से इंदरधन उसमें 7 रंग होता है तो इस pH scale में भी सारे रंग मौजूद होते हैं जैसे यहाँ पर बैगनी हो गया जमूनी हो गया नीला हो गया, हरा हो गया, पीला हो गया, नरंगी हो गया, लाल हो गया तो आप लोग यहाँ पर चितर में देख रहे हैं कि यह pH scale का चितर है जिसमें बहुत सारे रंग मौजूद है तो हम लोग क्या करते हैं कि जैसे ही इस white paper को यानि कि pH paper को इस liquid में डालते हैं और इस liquid में डालने के बाद इस paper का रंग जैसा हो जाता है तो हम लोग pH scale में खोजते हैं कि ऐसा रंग कहां पर मिल रहा है जैसे मान लिया जाए कि हम लोग इस white paper को इस liquid में डाल दिये और liquid में डालने के बाद इसका रंग जो हो गया वा लाल हो गया तो लाल हम लोग खोजेंगे कि इस pH scale में लाल कहां पर है तो आप लोग देख रहे हैं कि लाल यहां पर लिखा हुआ है तो यानि कि जब एक दो के आसपास है या फिर तीन के आसपास भी है तो समझे कि या a strong acid है यानि कि परवल अमल है तो इस परकार से हम लोग पता कर लेते हैं कि या परवल अमल है कि दुरवल अमल है चलिए एक उधारन के माध्यम से और हम लोग समझते हैं जैसे मान लिया जाए कि इस pH paper को हम लोग इस liquid में डाल दिये और इस liquid में डालने के बाद इस जो paper का रंग है वह जामूनी कलर का हो गया तो जो जामूनी कलर का हो गया तो हम लोग अब इस पूरे pH scale में देखेंगे कि जामूनी कलर कहां पर है कहां पर के color से जो इस pH paper का color है वह मैच कर रहा है तो हम लोग क्या करेंगे कि जामूनी कलर देख रहे हैं कि यहाँ पर है तो जैसे हम लोग देख लिए कि जामूनी कलर यहाँ पर है इसका मतलब कि सबसे लास्ट में है तो यदि सबसे लास्ट में है तो इसका मतलब समझना चाहिए कि 7 से अधीक है साथ से चौदा के बीच में है इसका मतलब कि सबसे पहले तो यह हमें पता चल गया कि यह भस्म है क्योंकि आमल रहता तो साथ से कम रहता लेकिन साथ से अधीकारा है तो हमें पता चल गया कि क्या है भस्म है लेकिन यहाँ पर चौदा के आसपास है इससे यह अस्पस्ट हो गया कि यह प्रवल भस्म है यानि कि a strong base है तो इसी परकार से pH paper की माध्यम से और pH scale की सहयता से किसी भी अमल या किसी भी छार का pH मान निकाला जाता है और यह पता कर लिया जाता है कि यह जो अमल है वह प्रवल अमल है कि दुर्वल अमल है तो अब आप लोग यहाँ पर अच्छे तरीके से समझ गए होंगे बस आप लोग को इतना ध्यान रखना है कि pH स्केल में एक से 14 तक के ले करके पूरे वड़ अंकित होते हैं एक दो तीन चार से करके 14 तक जिसमें 7 जो होता है उब उदासीन के लिए होता है 7 से कम होता है तो इसका मतलब कि बिलियन अमलिये है 7 से अधीक होता है तो इसका मतलब कि बिलियन छारिये है और इसका जाच करने के लिए एक pH paper होता है जिसको हम लोग liquid में डालते हैं और liquid में डालने के बाद हम लोग pH scale से मिलाते हैं कि कहां पर के रंग से match कर रहा है और जहां पर के रंग से match करता है उसी के अनुसार अमल होता है और उसी के अनुसार चार होता है तो इस बात को आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे अब चलिए इसके आगे हम लोग पढ़ेंगे कुछ पदार्थ और उसका पीएच मान जो की बार बार अब्जेक्टिव कोश्चन में पूछा जाता है आपको पदार्थ का नाम दे देगा और पूछ देगा कि इसका पीएच मान कित अगर आपको पता नहीं है तो फिर आप नहीं बता पाएंगे इसलिए कुछ पदार्थ का नाम हमें यहाँ पर लिख दिये हैं ताकि आप लोग यदि इतना भी अच्छे तरीके से याद कर लेते हैं तो फिर इससे बाहर का नहीं पूछा जाता है तो चलिए जिसमें सबसे पहले आपको देखना है अमासे रस तो अमासे रस में अभी हम आपको बताए कि हाइड्रो क्लोरिक अमल पाया जाता है जो कि एक प्रबल अमल होता है इसलिए इसका पीच मान कितना होता है एक होता है क्योंकि जाहिर सी बात है कि सबसे कम यानि जीरो और एक के पास जो रहत निम्बू रस का pH मान 2.5 होता है, सिरका का pH मान 3.0 होता है, टमाटा रस का pH मान 4.1 होता है, पसीना का pH मान 4.5 होता है, ध्यान रखियेगा, अमल वर्सा का pH मान 5.6 यानि 5.6 होता है, मुत्र का pH मान 6.0 होता है, चलिए उसके बाद दूद का pH मान 6.5 होता है, और उसके बाद प्येच मान साथ होता है जिसमें सबसे जादा महत्पुन सुध जल ही है क्योंकि परिच्छा में बार बार सुध जल के बारे में पूछा जाता है कि सुध जल का प्येच मान कितना होता है तो साथ होता है चुकि आप लोग जानते हैं कि सुध जल ना तो अमलिये होता है और न नहीं चारिये गुन हो तो जिसमें ना तो अमलिये गुन है और नहीं चारिये गुन है उसी को हम लोग उदासीन बोलते हैं तो जो सुध जल होता है वह ना तो अमलिये होता है और नहीं चारिये होता है तो यहां तक जो अभी हम आपको बताए ध्यान रखिएगा जितना भी ह हम आपको इधर बताए यह सभी अमलिय स्रीनी में आते हैं क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि सभी का पियेच मान 7 से कम है और जो भी 7 से कम होता है वह अमलिय स्रीनी में आता है लेकिन जो आपको हम यहां से यहां तक बता रहे हैं यह सभी 6 हैं क्योंकि आप लोग देख रह तो खून का pH मान 7.4 होता है जो पीत पाया जाता है उसका pH मान 7.5 से 8.8 के बीच में होता है और जो चूना जल होता है इसका pH मान 11 तक होता है यानिकी 11.0 होता है तो यहां पर जो भी पदार्थ हम आपको बताए है या सभी छारिये पदार्थ है और इधर जो भी पदार्थ हम आपको बताए यह सभी अमलिये पदार्थ है और इसका पी एच मान कितना होता है तो इसको आप लोग कंठस्ट त्याद कर लिजेगा क्योंकि आपके लिए यह काफी ज़्यादा महतपुन है और यदि objective question में पूछ दिया जाएगा तो सीधे सीधे आपका एक नमबर मिल जाए इसका मतलब कि सुध जल कैसा हो गया ना तो अमलिये हो गया नहीं चारी हो गया यानि कि उदाशीन हो गया और उदाशीन का पी एच मान कितना होता है सात होता है तो इस प्रकार से भी आप लोग इसको ध्यान रख सकते हैं अब चलिए इसके बाद एक और प्रशन का उत्तर का क्या महत्व है यह अबला प्रस्ण भी काफी महत्व पूर्ण प्रस्ण है क्योंकि जब भी पूछा जाएगा तो दिर्गुतर ये प्रस्ण में ही यानि की पांच नंबर का ही पूछा जाएगा तो चलिए हम लोग इसको भी जान लेते हैं कि हमारे दैनिक जीवन में पीच का क्या महत्व होता है तो दियान रखिएगा हम लोग लिखेंगे कि दैनिक जीवन में पीच का निमनलिकित महत्व होता है जिसमें सबसे पहला महत्व होगा कि आप लोग को पता है कि हमारे सरीर का पीच मान 7 से 7.8 के बीच में होता है लेकिन यदि हमारे सरीर का पीच मान 7 या फिर 7.8 से अधीक हो जाएगा, तो फिर बुखार की इस्थिती उत्पन हो जाती है, या फिर कभी-कभी तो ऐसा होता है, कि आदमी की मिर्तु भी हो जाती है, तो जो हमारे सरीर का पियेच मान है, उसको बैलन्स रहना बहुत ही जादा जरूरी है, नहीं तो आदमी की मिर् तो भी हो सकती है उसके बाद दूसरा नम्मर महत्ब है कि अमलिये बर्सा का पीच मान 5.6 से कम होता है जो अमलिये बर्सा होता है अमलिये बर्सा के बारे में आप लोग जानते होंगे तो अमलिये बर्सा का जो पीच मान होता है वह 5.6 से कम होता है लेकिन यह तलाओ और नदी में रहने वाले जीवों के लिए काफी हानिकारक होता है आप लोग देखे होंगे आप फिर कहीं पर भी पढ़े होंगे कि जब अमलिये वर्सा होता है तो बहुत बड़े-बड़े तलाओं की मचलियां भी मरने लग जाती है क्योंकि जाहिर सी बात है कि अगर कोई तलाओं में पानी के जगा अमल रहेगा तो मचलि कैसे जिन्दा रहेगा और जब अमलिये वर्सा होता है तो क्या होता है कि pH मान 5.6 से कम हो जाता है क्योंकि आप लोग जानते हैं कि pH मान यदि 3-4 तक रहता है तो वह परवल अमल होता है यानि कि 5.6 भी है तो समझे कि मिलाज उलाकर कि वह परवल अमल की स्रेनी में ही आता है और जब strong acid कोई तलाओं में पड़ेगा तो उस तलाओं के सारे जीब जन्तू को मार देगा तो दूसरा महत्ब तो pH का यह भी हो गया उसके बार तीसरा महत्ब होता है कि आदर्स मिट्टी का pH मान 7 से 7.6 होता है यह वाला प्रस्ण भी कभी कभी objective में पूछ देता है कि मिट्टी का pH मान कितना होता है तो आप लोग ध्यान रखिएगा 7 या 7.6 होता है लेकिन जब मिट्टी अमलिये हो जाता है तो इस इस्थिती में CAO या फिर CAOH का दिहॉल 2 या फिर CACO3 का उप्योग करते हैं यानि कि calcium oxide आप लोग देखते होंगे कि कोई-कोई खेत में चूने का पानी दिया जाता है या आपी चूना पत्तर को छिड़क दिया जाता है या चूने के powder को भी छिड़क दिया जाता है ताकि क्या जो मिट्टी है यादि वह अमलिये हो गया है तो वह उदासीन बन जाए क्योंकि अमलिये मिट्टी रहगा तो उसमें फसल अच्छी नहीं होगी इसलिए उसमें चूने का पानी दिया जाता है इसका उपयोग करने से मिट्टी उदासीन हो जाता है और जब मिट्टी छारिये हो जाए तो धेंचा यानि जिपसम का उपयोग किया जाता है देखिए जब मिट्टी अमलिये हो जाए तो उसमें चूना का पानी हम लोग डालेंगे लेकिन जब मिट्टी छारिये हो जाता है तो उसमें आप लोग देखते होंगे कि धैंचा बुना जाता है या फिर हरी खाद दिया जाता है या फिर जिपसम का उप्योगी किया जाता है लेकिन मुख रूप से आप लोग देखते होंगे कि कभी कभी गौँ में धेंचा बुन दिया जाता है जब खेत ऐसे खाली होता है परीत होता है तो उसमें धेंचा बुन दिया जाता है और उसको फिर पानी में सडा दिया जाता है और कहीं कहीं पर मिट्टी जांच करने का केंद्र भी खुला हुआ रहता है तो तीसरा महत्व तो हमारा यह वाला हो गया अब चलिए उसके बाद चौथा महत्व क्या है हमारे जीवन में पी-एच का कि हमारे पेट में हैड्रोकलोरिक अमल का निर्मान होता है जिसका पी-एच मान 1.4 होता है और यह पेट को हानी पहुँचा है बिना भोजन को पचाने में सहयता प्रदान करता है लेकिन यदि पेट अधिक HCL की मात्रा को उत्परण करने लगे तो पेट में दर्द का अनुभव होता है और इससे बचने के लिए एंटा सीड का उप्योग करते है या फिर मिल्क ऑफ मेगनेसिया MGOH का दिहॉल्टू का परियोग करते है पिछले दिन हम आपको बता रहे थे पिछले क्लास में कि जब हम लोग ज़्यादा खाना खा लेते हैं या फिर मिल्क ऑफ मेगनेसिया का भी हम लोग परियोग करते हैं या फिर खाने बाला सोटा का भी परियोग करते हैं और उससे ओबाठीक हो जाता है तो पिछ का महत्व तो वहाँ पर भी है आप लोग जानते हैं उसके बाद पाच्मा हमारा महत्व है हमारे दैनिक जीवन में pH का कि दांत के उपरी परत को इनेमल कहते हैं जिसका सुत्र CA3PO4 के पावर धोल ट्वाइस होता है या सरीर का सबसे कठोर पतार्थ होता है जिसका pH मान 5.5 होता है और इसमें कम होने पर इनेमल का संचारन होने लगता है इससे बचने के लिए बिभिन परकार के पेस्टों का इस्तेमाल किया जाता है यानि कि जो हमारे दांत के उपर जो कठोर आवरन पाया जाते हैं उसका pH मान कितना होता है 5.5 होता है और कभी-कभी इसमें संचारन होने लगता है तो इससे बचने के लिए ही हम लोग पेश्टों का इस्तिमाल करते हैं उसके बाद छटा नमर उप्योग है हमारे जीवन में पीच का कि नेडल का पौधा आपको हम बताये थे कि नेडल का पौधा अम लिये होता है उसमें अमल पाया जाता है तो नेटल का पौधा अमलिये प्रकृति का होता है इसके पतियों के चुप जाने से दर्द और जलन होता है नेटल के पौधे में काटा पाया जाता है आप लोग ध्यान रखियेगा और जब नेटल का पौधा हमारे सरीर के अंदर चुप जाता है तो जलन होने लगता है और फिर दर्द देने लगता है तो इससे बचने के लिए डाक के पौधे के पतियों का परियोग करते हैं क्योंकि निटल का पौधा अमलिये होता है लेकिन जो डाक का पौधा होता है वह चारिये होता है तो जब अमल और छार आपस में मिलता है तो उदासीन बन जाता है जिससे दर्द कम हो जाता है या फिर जो जलन होते रहता है वह कम हो जाता है तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे दैनिक जीवन में pH का कितना महत्व होता है यदि pH का महत्व नर है हमारे दैनिक जीवन में तो आदमी की मिर्तु तक हो सकती है तो यहां तक तो आप लोग अगले वीडियो में complete करेंगे और इसके आगे से जितने सारे भी प्रस्ण है उसको हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे तो चलिए आज का यह कलास आपको कैसा लगा इसके बारे में आप लोग जरूर बताईएगा नीचे कमेंट करके और यदि आपको यह कलास अच्छा हम लोग पूरा करेंगे तो चलिए तब तक के लिए जय हिंद धन्यवाद